हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Technical Hindi Guruji. फ्रेंड्स, जो छात्र neet 2021 में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं या 2021 में एग्ज़ाम देना चाहते हैं, उन छात्रों के लिए एक बड़ी यहाँ पर अपडेट आ चुकी है निकलकर, अर्जेंट इन्फॉर्मेशन है। तो आप इस वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक करके Technical Hindi Guruji चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि फ्रेंड्स आप सभी को पता है कि मैं NEET की पल पल की अपडेट वीडियो के माध्यम से आपको बताता रहता हूँ। तो सबसे पहले फ्रेंड्स मैं आपको बता दूँ यहाँ पर कि ऐसे बहुत से छात्र हैं जो NEET 2020 में क्वालिफाई नहीं कर पाए थे, ठीक है। उनका एक सपना था कि हम आ, किसी NEET को क्वालिफाई करके एमबीबीएस या बीडीएस में एग्ज़ाम दे करके अपना जो है कॉलेज सेलेक्ट करें और अपनी पढ़ाई करें। तो वहाँ पर छात्र ऐसे बहुत ज़्यादा हैं जिनका सपना पूरा ना हो सका। तो वो ये प्रिपरेशन कर रहे हैं कि हम 2021 जब हमारे एग्ज़ाम होगा NEET का, तो हम पूरी जी जान से इसको एग्ज़ाम को क्वालिफाई करेंगे और एमबीबीएस में एडमिशन लेकर ही रहेंगे। तो ऐसे में छात्रों को मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, यहाँ पर आपके लिए एक अर्जेंट इन्फॉर्मेशन है और बहुत बड़ी खबर आपके लिए है। तो वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा। मैं बताने वाला हूँ कि neet 2021 का क्या ये इन्फॉर्मेशन है, कब इसका एग्ज़ाम होगा, कब इसके फॉर्म आने वाले हैं, आपको किस तरह से एक अपना प्रिपरेशन का दिनचर्या बनाना है, एक प्रिपरेशन की अपनी पूरी कंटिन्यूटी को रखना है कि हमें किस तरह से एग्ज़ाम देना है, क्या प्रिपरेशन करना है, ठीक है। तो वीडियो में आगे बने रहिएगा। तो सबसे पहले फ्रेंड्स आप ये जानिएगा, देखिए फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि आपका जो NEET का 2021 का एग्ज़ाम होगा वो 3 मई 2020, 2021 को ये जो है फाइनल हो चुका है। 2 बजे से 5 बजे तक आप, आपका एग्ज़ाम होने वाला है neet 2021 का, ठीक है। इसकी एग्ज़ाम डेट जो है 3 मई 2020 रहने वाली है, ये क्लियर हो चुका है। तीन बजे, 2 बजे से 5 बजे तक आपका एग्ज़ाम होगा, ठीक है, ये कंफर्म हो चुका है। अगर हम इसके अकॉर्डिंगली देखें कि 3 मई से अभी भी आपके पास 6 मंथ का समय बचा हुआ है, ठीक है, 6 मंथ का अभी भी आपके साथ पास समय बचा हुआ है। आप अच्छे से अभी भी प्रिपरेशन कर सकते हैं बिना किसी टाइम वेस्ट किए हुए, ठीक है। अब यहाँ पर मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स कि आपके जो NEET के 2021 के नोटिफिकेशन अभी रिलीज नहीं हुआ है और इसका जो फॉर्म आने वाला है एप्लीकेशन फॉर्म, वो दिसंबर के फर्स्ट वीक में आपका फॉर्म का जो है एप्लीकेशन फॉर्म भरने भरे जाएंगे आपके दिसंबर के फर्स्ट वीक में। और आपका जो लास्ट डेट होगा फॉर्म भरने का वो जनवरी का फर्स्ट वीक होगा। पूरे एक महीने आपके फॉर्म भरे जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको करेक्शन विंडो डेट दी जाएगी neet 2021 की, जो आपकी जनवरी के सेकंड वीक में दी जाएगी। NEET का एडमिट कार्ड, बड़ी खबर यह है कि आपके एडमिट कार्ड 2021 के जो आने वाले हैं NEET के, वो 27 मार्च 2021 को यहाँ पर आपके एडमिट कार्ड रिलीज किए जाएंगे। ये बड़ी खबर आपके लिए है। NEET का एग्ज़ाम 3 मई 2021 को 2 बजे से शाम 5 बजे तक एग्ज़ाम होगा।
आंसर की आपकी मई के सेकंड वीक में आ जाएगी और उसके बाद आपका जो रिजल्ट अनाउंस होगा 2021 का NEET का, वो 4 जून 2021 को रिजल्ट अनाउंस कर दिया जाएगा। उसके बाद यहाँ पर बात आती है कि आपकी काउंसलिंग कब से शुरू होगी, तो जून के सेकंड वीक से आपकी काउंसलिंग शुरू हो जाएगी और अगस्त के जून के लास्ट वीक में या अगस्त, जून के लास्ट वीक से अगस्त के लास्ट वीक तक आपकी जो काउंसलिंग रहेगी, पूरा सीट अलॉटमेंट प्रोसेसिंग कंप्लीट कर लिया जाएगा। अब यहाँ पर फ्रेंड्स मैं आपको थोड़ी राय दूंगा, थोड़ा मेरी तरफ से आपको गाइडलाइंस थोड़ी मिलेंगी, ठीक है। मैं आपको थोड़ा गाइड करने की कोशिश करूंगा, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर सबसे पहली बात तो ये है कि ऐसे छात्र 2020 में जिन्होंने एग्ज़ाम दिया था और जो NEET का एग्ज़ाम क्वालिफाई नहीं कर पाए थे, ठीक है, जो छात्र क्वालिफाई नहीं कर पाए हैं, ठीक है, या वो चाहते हैं कि हम किसी अच्छे कॉलेज में mbbs के लिए एडमिशन लें, तो उनको उनको लगता है कि हमारे मार्क्स जो हैं, हमारा स्कोर रहा है वो बहुत बेकार रहा है, हम जो कॉलेज लेना चाहते हैं जिस रैंक का, वो कॉलेज हमारे लिए नहीं मिल पाएगा। तो मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स कि 3 मई 2021 को अगर हम देखें तो आज से अगर हम देखें तो लमसम आपके पास 6 मंथ का अभी भी समय बचा हुआ है और आप इस 6 मंथ में, इस 6 महीने में अपनी 2021 के NEET के एग्ज़ाम की तैयारी बहुत अच्छे से कर सकते हैं, ठीक है, बिना किसी टाइम वेस्ट किए, फालतू फालतू का टाइम ना वेस्ट करते हुए आप अच्छे से इसकी प्रिपरेशन को कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिएगा फ्रेंड्स, देखिएगा जो छात्र 2020 में जिनको लगता है कि हमारा स्कोर सही नहीं रहा, हमको मनपसंद कॉलेज नहीं मिल पाएगा, तो आप जो है काउंसलिंग में पार्टिसिपेट बिल्कुल भी ना करें, ये मेरी राय है आपके लिए। क्योंकि फ्रेंड्स आप काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करेंगे, वहाँ आपको फीस भी कुछ देनी होगी, ठीक है। उसके बाद आप अपना टाइम वेस्ट करेंगे कि आपको सीट अलॉटमेंट करना है, कि आपको सीट भरना है, ठीक है, चॉइस फिलिंग करनी है, फालतू का आपके पास टाइम ऐसा नहीं होगा। क्योंकि फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि NEET का एग्ज़ाम देना कोई हलवा की बात नहीं है। अगर आप 2021 का एग्ज़ाम क्वालिफाई करना चाहते हैं तो इन सभी झंझटों से बचकर आप 2021 की प्रिपरेशन में लग जाइएगा। देखिए फ्रेंड्स, आपके पास अभी भी मौका है, ट्रेन आपका इंतज़ार नहीं करेगी, ठीक है, आपको ट्रेन का इंतज़ार करना है। अगर आप इंतज़ार नहीं करेंगे तो ट्रेन आपकी छूट जाएगी, ठीक है, ये ट्रेन आपका इंतज़ार बिल्कुल भी नहीं करेगी। तो मेरी आपसे यही राय है कि 2021 की प्रिपरेशन बिल्कुल भी करना शुरू कर दीजिएगा, ठीक है। और फ्रेंड्स फिलहाल मैं इतना ही कहूँगा इस वीडियो में, आपको कोई दिक्कत परेशानी हो तो कमेंट में पूछ सकते हैं। इस वीडियो को अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। वीडियो कैसी लगी नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और सभी छात्र कमेंट करके ये जरूर बताइएगा कि वो कहाँ तैयारी कर रहे हैं, किस तरह की तैयारी कर रहे हैं। तो मैं चाहूँगा और मैं अपनी तरफ से कोशिश हमेशा करता रहूँगा कि आपको कहीं ना कहीं गाइड करूँ, आपकी कहीं ना कहीं तैयारी में, आपकी प्रिपरेशन करूं। और मैं ये कोशिश करूंगा कि आपके लिए कोई ना कोई ऐसी लेक्चर वगैरह मैं दूं, ठीक है। और हो सकता है कुछ समय बाद जब इसके 2021 के फॉर्म आए तो हो सकता है कि ऑनलाइन क्लासेस भी आपको यहाँ पर प्रोवाइड कराने स्टार्ट कर दी जाए, ठीक है। तो ये था इस वीडियो में, आपको परेशानी हो तो कमेंट में पूछ लीजिएगा और टेलीग्राम की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, टेलीग्राम पर जाकर जरूर ज्वाइन होइएगा, क्योंकि अगर मैं एक बार को वीडियो नहीं बना पाता हूँ तो टेलीग्राम पर आपको अपडेट जरूर दे देता हूँ।